हाँ जी, तो अब सीधा आपका प्रिंसिपल ऑफ micro economics का एग्जाम है 10 तारीख को। तो 10 दिन की स्ट्रेटजी बिल्कुल आपका स्पष्ट होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए कि 10 दिन में आप किस तरीके से आप अपनी स्ट्रेटजी को आप लेकर के चलेंगे। सबसे पहले आप इस बात का आप ध्यान रखिएगा, इन 10 दिनों में आपके पास में कम से कम 4 आपके पास में पेपर, प्रीवियस ईयर पेपर आपका सॉल्व होना चाहिए। 4 पेपर पे डिस्कशन होना चाहिए, 4 पेपर सॉल्व होना चाहिए। इसके साथ साथ आप जो है जो 40 क्वेश्चंस आपको जो है इंपॉर्टेंट मार्क करवाए हैं, उन 40 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे फोकस कर लीजिए बस, क्योंकि जो आप देख रहे हैं जो, आ, पेपर, इसके क्वेश्चंस उस 40 क्वेश्चन में मिल जाएंगे आपको, तो बहुत सारी चीज़ें तो कॉमन रहने वाली है दोनों जगह पर। तो फिलहाल मैंने तो अपने अब स्टार मैंने बना दिए हैं, वीडियोस में जाकर के देखेंगे आप, आपके पास में, आ, अलग से क्वेश्चंस के पीडीएफ डाल दिए और वो किस किस वीडियो में आपको क्वेश्चंस मिलेंगे उस वीडियोस में जाकर के मैंने क्या करा है, स्टार बना दिया है। तो आप जाकर के आप उन वीडियोस में जाकर के आप इन क्वेश्चनों को देख सकते हो। कुछ जो नया मिलेगा जो मैंने नहीं पढ़ाया है, अगर ऐसा मिला तो मैं उस चीज़ पर डिस्कशन करूंगा, ठीक है। और बाकी जो आपके डाउट्स आएंगे पढ़ने में वो डाउट्स मैं आपके लूंगा। तो यहां पर देखिएगा, सबसे पहले आपके पेपर में ये क्वेश्चन नंबर 1 जो है आपका, आपके दो पार्ट्स में है, ए और बी पार्ट में। ये आपके जो है 9 मार्क्स का आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन भी आपका 9 मार्क्स का आया था। 2021 की मैं बात कर रहा हूँ, bcom प्रोग्राम में आपका पेपर है। तो आपका फर्स्ट क्वेश्चन 9 मार्क्स, फर्स्ट क्वेश्चन में ए और बी इसी तरीके से सवाल होते हैं आपके। 75 मार्क्स का आपका पेपर था और आपके पेपर इसी तरीके से होंगे। अगर एक क्वेश्चन है तो उसमें ए बी सी करके चीजें बनाई जाएंगी। ये मत सोचिएगा 18 नंबर का पहला क्वेश्चन है तो 18 नंबर का कितना ज्यादा लिखना पड़ेगा। जी बहुत सारे क्वेश्चन हैं, उन सभी क्वेश्चंस के बारे में लिखना पड़ेगा। सबसे पहले आपके पास में क्या है, what is the production possibility frontier. ये बेसिकली क्या होता है, ये पीपीसी ही होता है। ये क्या होता है, प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व, जो मैंने आपको पढ़ाया था, मतलब कि ये आपको याद है प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व। इसके बारे में मैंने आपको एक शेड्यूल बनाया था। शेड्यूल में मैंने आपको बताया था यहाँ पर कि आपके पास में रिसोर्सेस जो है वो दो पार्ट्स में आपने अपने डिवाइड कर दिए थे, एक लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी और एक आपके पास में कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी। तो एक आपने लेबर और एक आपने जो है कैपिटल। आप डाउट कैसे क्लियर करेंगे? अभी सेशन के बाद आपका जो है अलग से मैं ले लेता हूं डाउट।
तो इस तरीके से आपने जो है कंज्यूमर गुड्स और कैपिटल गुड्स का भी आपने देखा था और आपने समझा था रिसोर्सेज लिमिटेड है, तो लिमिटेड रिसोर्सेज में हम क्या करेंगे, अगर एक चीज़ का प्रोडक्शन बढ़ाएंगे दूसरे का प्रोडक्शन हमें कम करना पड़ेगा। और धीरे धीरे हमने देखा जो हमारा सेक्रीफाइसिंग का रेट है वो पहले से ज़्यादा होने लग गया था, क्योंकि सारे रिसोर्सेज इक्वल एफिशिएंट नहीं होते हैं। ये आपको थोड़ा सा आप वीडियो में जाइएगा, पूरा डिटेल में बताया हुआ है, बिल्कुल डिटेल में है सब कुछ, सब कुछ एक एक एग्जाम्पल लेकर के आपको बताया हुआ है, पूरा टेबल शेड्यूल डायग्राम सब। तो एक तो आपके पास में टेबल हो गया। सबसे पहले अगर आप शुरुआत करेंगे तो कैसे शुरुआत करेंगे, सबसे पहले आप शुरुआत कीजिए प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व का। एक आप बस दो से तीन लाइन का आप एक डेफिनेशन दे दीजिए इसके ऊपर। बेसिकली क्या होता है कि अगर आप अपने लिमिटेड रिसोर्सेज से एक इकोनॉमी कितना प्रोडक्शन कर सकती है, दो से तीन लाइन का एक डेफिनेशन दीजिए ऊपर। उस डेफिनेशन को देने के बाद आप नीचे क्या करें, सबसे पहले आप टेबल बना दें, और टेबल बनाने के बाद आप क्या करें, आप जो है डायग्राम बना दें। दो काम कर दीजिए आप, सबसे पहले डेफिनेशन, टेबल एंड डायग्राम। उसके बाद आप क्या करेंगे, आप अपने टेबल के ऊपर आ जाइए और टेबल को एक्सप्लेन करने लग जाइए कि हमारे पास में रिसोर्सेज लिमिटेड है, अगर हम एक का प्रोडक्शन बढ़ा रहे हैं तो दूसरे का प्रोडक्शन हमारा कम होगा क्योंकि रिसोर्स हमारे पास लिमिटेड है। और हम जो है सेक्रीफाइसिंग रेट जो है हमारे पास में वो इंक्रीजिंग है क्योंकि सारे रिसोर्सेज इक्वल एफिशिएंट नहीं है। जो बातें आपको बताई गई हैं, खैर पीपीसी में सारी बातें बताई गई है, उसके टेबल के अकॉर्डिंग उसको लिखने चले जाइए। टेबल को बता दीजिए आप फर्स्ट यूनिट पे, सेकंड यूनिट पे, थर्ड यूनिट पर, और उस तरीके से फिर आप डायग्राम के बारे में भी आप, आप डिस्कशन करने लग जाइए। डायग्राम में आप हल्का सा इसमें इसकी प्रॉपर्टी भी डाल दें, हल्का सा, बिना बताए कि मैं प्रॉपर्टी डिस्कस कर रहा हूं, ताकि आपको क्वेश्चन की लेंथ आ जाए। आप डायग्राम पे बता देंगे कि आप ये जो है कॉन्केव टू द ओरिजिन है, क्यों? क्योंकि इंक्रीजिंग एमआरटीएस की वजह से। तो यहां पर पीपीसी के बारे में बोलने के लिए आपके पास में बहुत कुछ हो जाएगा, और आपके पास में नाइन मार्क्स का है टेबल, डायग्राम, डेफिनेशन और थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन टेबल एंड डायग्राम का। और तैयार करना आज क्वेश्चन अपना आपका, जो आंसर मैंने डाल रखा है या जो आंसर किसी बुक में है उस पर मत जाना, आप बस वहां से रीडिंग कीजिए, आंसर अपना खुद का बनाइए डेली, ठीक है। और डेली आंसर बना करके आप चेक एक बार मुझे जो है उसको सेंड करें, जो मुझे लगेगा बच्चे ने अच्छा करा है मैं उस बच्चे का आंसर सबको शेयर कर दूंगा कि ये इस तरीके का आप आंसर बनाना है अपने। उसके बाद है what is law of demand, explain the factor responsibility for the shift in the demand का। सबसे पहले आप इस बात को समझ जाइएगा, पहला क्वेश्चन नौ नंबर का आपका जो प्रोडक्शन फंक्शन से आपका जो है, सॉरी पहला क्वेश्चन जो है आपका इंट्रोडक्शन से आपके पास में आएगा हमेशा पेपर में। इस बार ही पेपर में पहला क्वेश्चन आपको जो है इंट्रोडक्शन से ही आपको देखने को मिलेगा। क्लियर है? और जो इंपॉर्टेंट लगाए हैं मैंने निशान आपको चैप्टर नंबर वन में, उसमें से ही एक क्वेश्चन पहला होगा, ये ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर दूसरा जो आपको है वो डिमांड से आपको देखने को मिल जाएगा, डिमांड चैप्टर में से। तो यहाँ पर डिमांड में से बहुत सारे सवाल मैंने निशान लगाया कि वो लॉ ऑफ डिमांड क्या है, डिटर्मिनेंट्स ऑफ डिमांड क्या है, या लेफ्ट टू राइट वर्ड वो इनवर्स रिलेशन क्यों होता है, मैंने कुछ इंपॉर्टेंट लगाया, उनमें से एक सवाल आपको जो है बी पार्ट में आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे कि what is the law of demand, explain the factor responsible for shift in demand curve. बताइए जरा डिमांड कर्व में जो शिफ्टिंग होती है वो किसकी वजह से होती है, बताइए। जो डिमांड कर्व में शिफ्टिंग होती है, हाँ, डिटर्मिनेंट्स को हम फैक्टर ही बोलते हैं। बताइए कर्व में शिफ्टिंग किस वजह से होती है? कर्व में बेटा शिफ्टिंग जो है प्राइस इसका कांस्टेंट रहता है और अदर फैक्टर की वजह से आपके जो है शिफ्टिंग होती है। अब अदर फैक्टर प्राइस पे डिस्कशन मत करना यहाँ पर, आप यहाँ पर प्राइस ऑफ सब्स्टिट्यूट गुड्स ले लेना, प्राइस ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स ले लेना, इनकम ऑफ द कंज्यूमर आप यहाँ पर ले लेना, क्लियर है, नंबर ऑफ कंज्यूमर्स आप ले लेना, टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस ले लेना, ये सब चीजें जो है इफेक्ट करती है। तो आपके बारे में यहाँ पे सवाल शिफ्ट है तो आपको इंक्रीज और डिक्रीज दोनों की, पहले तो आप इसमें law, what is the law of demand, तो what is the law of demand, इसके आप सबसे पहले आप क्या करेंगे, डेफिनेशन देंगे फर्स्ट पॉइंट पे, इसको आप एक्सप्लेन करेंगे। सेकंड नंबर पे आप क्या करेंगे, एक डायग्राम बनाएँगे लॉ ऑफ डिमांड का, क्लियर है जी, इस तरीके से। और उसके बाद आप जब सॉल्व करेंगे ना, देखिएगा आप आंसर कैसे लिखोगे, आप आंसर ऐसे लिखोगे, सबसे पहले आप जो है आंसर जब आप लिखते हैं तो क्लियर कट होना चाहिए, फर्स्ट क्वेश्चन का आप ए आंसर दे रहे हैं, क्लियर है ना। और यहां पर आप हेडिंग डाल दें कि आप किसका आंसर दे रहे हैं, प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व के बारे में आंसर दे रहे हैं। अब उसके बाद इसका आंसर आप लिखना जब आप शुरू करेंगे तो आप वही, आप पहले क्या करेंगे, इसको, इसको एक्सप्लेन करेंगे, मतलब सिर्फ मीनिंग तक भी अगर आप लिखते हैं तो बेस्ट है। उसके बाद आप क्या करेंगे, आप टेबल है तो आप टेबल पे आ जाइए, और उसके बाद आप क्या करेंगे, डायग्राम। डायग्राम आप ध्यान रखिएगा आपका पेंसिल से होना चाहिए बेटा, ये ध्यान रखिएगा, पेंसिल, पेन से नहीं होना चाहिए। और उसके बाद फिर आप जो है अब यहां लास्ट में आप एक्सप्लेन करेंगे। ये आपके कुछ स्टेप होंगे। क्वेश्चन नंबर वन का आपका आंसर जब मिलेगा टीचर को, मीनिंग और टेबल देख लेंगे, डायग्राम देख लेंगे, उस एक्सप्रेशन देख लेंगे, बिल्कुल सेपरेट होना चाहिए। वहां पर आपको आपके सवाल के नाइन मार्क्स मिल जाएँगे। और फिर आप ऐसे लिखेंगे आंसर नंबर फर्स्ट, और आप बी का आंसर करने जा रहे हैं, मेरी बात समझे? तो बी में आप जो है इस तरीके से लॉ ऑफ डिमांड, आप बी में भी दो तरह की चीजें हैं, बी को ऐसे डिवाइड कर दीजिए, लॉ ऑफ डिमांड। अब सिर्फ यहां पर आप क्या करें, आप लॉ ऑफ डिमांड को आप एक्सप्लेन करें बस। लॉ ऑफ डिमांड में आपको वही वाली बात है कि क्या करेंगे, पहले मीनिंग, और उसके बाद फिर आप क्या करेंगे, इसका डायग्राम बना दीजिए। टेबल तो आपके पास में है, इसका टेबल आप जनरली कोई टेबल बना दीजिए। लॉ ऑफ डिमांड में टेबल क्या बनाना है आपको, बस प्राइस और क्वांटिटी के बीच में बताना कि भैया प्राइस जो है वो आपका बढ़ रहा है तो क्वांटिटी आपका जो है घट रहा है, यही तो बात इनवर्स रिलेशन होता है टेबल। और उसके बाद आप क्या बनाएँगे, आप इसमें डायग्राम बना दीजिए। डायग्राम में तो आपके पास में दोनों बातें बतानी है, प्राइस बढ़ा क्वांटिटी कम, प्राइस कम हुआ तो क्वांटिटी ज़्यादा। अच्छे से आपको बनाना है पेंसिल से डायग्राम। उसके बाद फिर आप क्या करें, इसको एक्सप्लेन कर दें।
यहां पर आप समझिएगा कि आपके क्वेश्चन नंबर दो में भी दो सवाल हैं, पार्ट बी में दो सवाल हैं आपके। पार्ट बी में आपके पास में what is the law of demand, तो ज्यादा एक्सप्लेनेशन में मत चले जाना, क्योंकि फिर आपको ये भी एक्सप्लेन करना है पेपर में, आपको इकोनॉमिक्स पेपर में टाइम बहुत कम आपको लगेगा क्योंकि थ्योरी बड़ी बड़ी है। तो यहां पर आपके पास में लॉ ऑफ डिमांड आपने लिख दिया, क्वेश्चन नंबर सेकंड का फर्स्ट। अब इसी तरीके से आप क्या करें, फिर आप यहां पर वही आपके पास में आंसर जो है आपका फर्स्ट का ही चल रहा है, बी का ही चल रहा है। अब यहां पर आप लिख दें फैक्टर्स या फिर डिटर्मिनेंट्स ऑफ डिमांड। तो इस चीज को आप हेडिंग डाल दें, टीचर को चेक करने में खिचड़ी नजर नहीं आए। फिर आपको क्या करेगा, आपने अठारह नंबर का रखा, वो नौ नंबर का समझ के मार्क्स देके निकल जाएगा। उसको मजबूर कीजिए, भैया ये भी देख, ये भी देख और ये भी देख, हर जगह थोड़ा थोड़ा नंबर भी निकलेगा तो आपके जो अठारह में से आप चौदह पंद्रह स्कोर कर लोगे, पूरा पेपर आपका स्कोरिंग हो जाएगा। आपने क्या करा, क्वेश्चन नंबर वन लिखा, लिखना शुरू कर दिया, सब कुछ मिला दिया। यहां पर वो क्या ही करेगा आपका चेक, चेक भी कर दिया तो पांच सात नंबर दे देगा, तीन चार जगह से नंबर लो उसके हाथ से। क्लियर है ना? ऐसे पेपर करोगे अठारह की जगह सत्ताईस में दे दे गलती से हो, नौ नौ तीन जगह पर। मैं कहने का मतलब है कि आप जितने ज्यादा ऑप्शन देंगे मार्क्स देने का, मार्क्स आपको मिलेंगे। कार्तिक पूछ रहे हैं अगर मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले क्वेश्चन, बेटा मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले क्वेश्चन और चार पेपर अगर आप सॉल्व कर लेते हैं तो आपके पूरे हंड्रेड परसेंट तक पेपर उसमें से आ जाएगा, समझे? हंड्रेड परसेंट तक आपका पेपर उसमें से आ जाएगा। हाँ जी, तो इस तरीके से आप डिटर्मिनेंट्स में अब आप क्या करेंगे, डिटर्मिनेंट्स में आपको पता है शिफ्टिंग इन डिमांड कर्व की बात कर रहा है कि इंप्रेस करो यार, अपना नॉलेज तो बताओ क्या नॉलेज है। शिफ्टिंग इन डिमांड कर्व, तो सबसे पहले आप इस तरीके से डिमांड कर्व, पहले डायग्राम बना करके उसको एकदम से एकदम से एग्जामिनर को बता दो कि भैया किसका पेपर चेक कर रहे हो आप, ठीक है। और ये आपके पास में डिमांड कर्व है, मैं आपको जनरली फटाफट देखिए हर चीज पढ़ा रखा है, वीडियो पे मैंने मार्क कर रखा है। पॉसिबल नहीं है एक सवाल में ही दो सवाल हैं, तीन सवाल है नहीं कि तीनों को अगर मैंने यहां पर दोबारा से एक्सप्लेन करा तो एक घंटा यहीं निकल जाएगा। पूरे दस दिन के अंदर आपके पास में मैं एक पेपर ही सॉल्व करवा पाऊंगा। इसलिए मैंने ऑलरेडी क्लासेस बना दी है, वीडियो बना दी है, मेहनत कर ली है, उस पर मैंने जो है आपका जो चालीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उस पर सिंगल स्टार होगा, समझ लीजिएगा, मैं अभी बाद में बताऊंगा। जो चालीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सिंगल स्टार, और जहां पर आपका प्रीवियस ईयर पेपर वाले का आंसर मिलेगा आपको, ये पेपर भी आप, आपका अपलोड हो जाएगा। प्रीवियस पेपर वाले का जो आपको आंसर मिलेगा वहां पर आपको दो स्टार होंगे, क्वेश्चन और आंसर जो मिलेंगे उस वीडियो में मैं दो स्टार लगाऊंगा। और जिस वीडियो पे अगर आपने तीन स्टार देख लिया तो मतलब समझिएगा ये दोनों जगह पर है, ये आपका जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का भी है और इसमें से जो है इस वीडियो में आपका प्रीवियस ईयर भी पूछा जा रहा है। तो तीन स्टार मतलब कि इस वीडियो में जो है दोनों ही चीजें मिलेंगी। सिंगल स्टार सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, डबल स्टार सिर्फ और सिर्फ आपको प्रीवियस ईयर एग्जाम वाले क्वेश्चन तीन स्टार इस वीडियो में दोनों मिलेगा। तो आप स्टार देखते जाइए, क्वेश्चन को कवर करते चले जाइए। चलिए, तो यहाँ पर आपने कर दिया, लेकिन आपको डायग्राम बनाना ना, क्योंकि आपके सवाल में देखिएगा क्या पूछ रहा है। सवाल क्या पूछ रहा है, explain the factor responsible for shift in demand curve. तो आप डिमांड कर्व को शिफ्ट करना है बच्चे, तो आप इस तरीके से और इस तरीके से आप अपना डायग्राम बनाएंगे, अलग अलग आप इसको शेडेड करेंगे, ठीक है, कुछ इस तरीके से डॉट डॉट होता है ना जो, ऐसे करेंगे शिफ्ट इन डिमांड कर्व ये लिखेंगे, क्योंकि price of given goods is constant और रिस्पॉन्सिबल कौन है, because of other factors. Clear है, ठीक है, चेंज इन डिमांड क्लियर है, create shift in the demand curve. Demand में जो चेंज होगा वो उसके डिमांड कर्व में शिफ्ट को ये लिए रिस्पॉन्सिबल रहेगा। तो पहले आप क्या करें, यहां पर सबसे पहले आप वही बात, आप मीनिंग लिख दें। जब आप मीनिंग लिख देंगे ना, तो मीनिंग में कुछ छोटी छोटी बातें डाल दें कि प्राइस कांस्टेंट है, कर्व की शिफ्टिंग हो जाएगी, ठीक है। अब यहां पर रीजंस, रीजंस में आप पहला रीजन क्या लिख देंगे, प्राइस ऑफ सब्स्टिट्यूट गुड्स। आपको डिमांड राइट वर्ड लेके जाना है, लेफ्ट वर्ड दोनों दोनों, तो मतलब कि आप लिख देंगे change in price, change in price of substitute good, क्योंकि आपको चेंज बताना है ना, दोनों करना है, तो चेंज इंक्रीज इन प्राइस और डिक्रीज मत बोलो यहाँ पर। जब आपको राइट वर्ड शिफ्ट लेके जाना है तब increase in price of substitute good. ये क्या होता है ये तो आप वीडियो में जाके देखिएगा, मैं आपको बस हिंट देना पेपर अटेम्प्ट कैसे होता है। तो यहाँ पर क्या करना है आपको, change in price of substitute goods आपको लिखेंगे, सब्स्टिट्यूट गुड्स की प्राइस में चेंज आएगा तो फिर आपके ओरिजिनल गुड्स की डिमांड में भी चेंज आ जाएगा, इसके प्राइस में बिना कोई चेंज किए। फॉर एग्जांपल ओरिजिनल गुड्स आपका टी है एंड सब्स्टिट्यूट गुड्स आपका कॉफी है, तो कॉफी की प्राइस में अगर चेंज आने से, ये आप लिख सकते हैं यहाँ पर कॉफी की प्राइस इंक्रीज होने से टी रिलेटिवली चीपर हो जाएगी, तो टी की तरफ कंज्यूमर आएंगे, टी की डिमांड इंक्रीज हो जाएगी। तो वो बातें आप अंदर जाकर के लिख सकते हैं। उसके बाद आपका change in price of complementary goods, ठीक है ना, change in income of consumer. अब जब चेंज इन कंज्यूमर की इनकम लिखोगे तो उसमें पहला पॉइंट लिखोगे in case of normal goods के केस में कैसा बिहेव होता है और in case of inferior goods के केस में कैसा होता है। तो आप ज्यादा नहीं, पांच पॉइंट भी यहाँ पर लिख देंगे तो आपके लिए सफिशिएंट रहने वाला है। और डायग्राम आपने एक बार ऊपर बना दिया, तो ये आपके पास अट्ठारह नंबर के लिए देखिए इतना कुछ आपको मेहनत करना पड़ा। समझ में आया आपको पेपर अटेम्प्ट कैसे करना है आपने, क्लियर है। अब आपके पास अगला क्वेश्चन है, how price effect is the combination of income effect and substitution effect, explain the diagram. ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चे। देखिए आपका सिलेबस कैसे चल रहा है, पहला क्वेश्चन कहां कहां से कवर करा, एक तो इंट्रोडक्शन से कवर करा पहला क्वेश्चन, और उसके बाद आपके पास में अगला क्वेश्चन वो कहां से कवर करा, अगला क्वेश्चन जो है आपका कवर कहां से कर रहा है, पहला क्वेश्चन आपका इंट्रोडक्शन और डिमांड में बांट दिया। अगला क्वेश्चन कहां से उठा रहा है वो आपका इंडिफरेंस कर्व से ले रहा है अगला क्वेश्चन, ठीक है ना। तो यहां पर क्वेश्चन नंबर कहाँ, सेकंड है ना, थर्ड पे आ गया, सेकंड तो मैं देखा ही नहीं, सेकंड ये रहा। What do you mean by the elasticity of demand? Elasticity of demand का क्या मतलब है? ये मेरा पहला ही क्वेश्चन है, मैंने जब इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड आपको पढ़ाया है वीडियोस में देखिएगा, और आप देखिएगा how we can compute the elasticity of demand, explain the various method of measuring the elasticity of demand. तो सबसे इसमें आपके पास में कितने क्वेश्चन बनाए हैं इसने, एक क्वेश्चन ये बना दिया है, दूसरा ये बना दिया और तीसरा आपके पास में ये बना दिया। सबसे पहले पहला क्वेश्चन मैंने बता रखा है, इसका फॉर्मूला आप लिख सकते हैं, परसेंटेज मेथड एक्सप्लेन कर सकते हैं आप। इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड क्या है, इसमें आप जो है इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड के अंदर सबसे पहले आप जो है बता सकते हैं जो डायग्राम के बारे कि आपका परफेक्ट इलास्टिक, पहले आप मीनिंग बता देंगे कि आपके डिमांड में चेंज, प्राइस में चेंज आने के रिस्पेक्ट में उसके डिमांड में कितने टाइम्स चेंज आ रहा है, it's called price elasticity demand. अब ये degree of elasticity of demand में आप लिख देंगे कि परफेक्ट इनइलास्टिक क्या होता है, डेफिनेशन, उसका डायग्राम, उसकी ईडी की वैल्यू, समझे। उसके बाद परफेक्ट इलास्टिसिटी क्या होता है, इनइलास्टिक क्या होता है, इलास्टिक क्या होता है, ये सारे डायग्राम सारी वैल्यू लिखोगे तो ये मीनिंग हो जाएगा कि इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड बेसिकली क्या है। और उसके बाद आपके पास में क्या है, explain the various method of measuring the price elasticity of demand. तो मेथड आपके पास है, परसेंटेज मेथड है आपके पास में, आउटलेट मेथड, एक्सपेंडिचर मेथड भी कहते हैं उसको, वो है आपके पास में, ज्योमेट्री मेथड भी आपके पास में है, आपके पास में क्रॉस इलास्टिसिटी मेथड भी है। तो आपके ये चार से पांच मेथड मैंने आपको पढ़ाए हैं, उन प-, चार पांच मेथड में पांच भी ना लिख करके अगर आप चार तक भी लिख देंगे तो भी ठीक है, नहीं तीन तो मिनिमम, तो तीन तो आपको मेथड लिखने ही पड़ेंगे, ठीक है। तो आप देखेंगे कि आपके पास में सेकंड क्वेश्चन आपके पास में ईडी से उठा रहा है, क्लियर है। तो सेकंड क्वेश्चन कहां से ले रहा है, ईडी से। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका इंट्रोडक्शन प्लस डिमांड की थ्योरी, सेकंड क्वेश्चन ईडी से लेगा, हमेशा ध्यान रखना। सेकंड क्वेश्चन में चांसेस भी होता है, कई बार ये बोलता है कि दो पैरेलल लाइन पर क्या ईडी सेम होती है, या दो डिमांड कर्व इंटरसेक्ट करते हैं तो क्या ईडी डिफरेंट होती है, समथिंग कुछ इस तरह के दो थ्योरम मैंने बताया था ना प्रूफ करने वाला, वो क्वेश्चन भी यहाँ पर रहता है। तो दो ही क्वेश्चन इसमें आप मैं अहम मान के चलिएगा, एक तो ये क्वेश्चन और एक दूसरा जो है पैरेलल लाइन का और एक क्रॉस वाला। दो क्वेश्चन में से कोई एक क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। सेकंड क्वेश्चन जैसे कि आप देख पा रहे हैं, तो सेकंड क्वेश्चन भी आपके पास में, अ, एटीन पॉइंट, पहला था आपका 18.25 मार्क्स का था, वो पॉइंट में कर देते हैं, उसका कोई खास उतना इंपॉर्टेंट मत देना। ये आपके पास में 18 नंबर का आपके पास में है, ये आपके पास है, ये पॉइंट फाइव था और ये आपके पास में 18.75 मार्क्स का है।
ठीक है जी, तो इसमें आपको अलग-अलग करके आंसर लिखना है, पहले का आंसर अलग, अगले का आंसर अलग करके लिखना है आपको। पेपर तो आपको पूरा आता होगा, मुझे पता है, बस अगर कुछ समस्या आपके सामने आएगी तो आपके टाइम मैनेजमेंट का इश्यू आएगा। How price effect is the, uh, combination of the income effect. Question number अगर आप यहाँ पर देखते हैं अपना थर्ड, तो सबसे पहले आपके पास में, uh, ये आपके पास में 10 मार्क्स का है, ये आपके पास में 10 मार्क्स का है। आपको याद होगा मैंने price effect, income effect and substitution effect मैंने आपको इंडिफरेंस कर्व में बताया था और बताया था ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पूरा एक्सप्लेन करा था अच्छे से, आपको समझ में भी आया था। और ये बात आपको समझ में आई पहले। और diagrammatically explain the consumers equilibrium with the help of the indifference curve. तो क्वेश्चन नंबर 3 किसके नाम से है? आईसी के नाम हो गया आपके पास में, 18.75 का है ये, ऊपर 10 नंबर का था आपका। तो फर्स्ट कहाँ से आने वाला है, मतलब कि इंट्रोडक्शन में से सिर्फ एक क्वेश्चन आपको जो है 9 नंबर के आसपास का देखने को मिलेगा बस। डिमांड में से आपको जो है आपके पास में दो क्वेश्चन देखने को मिल, मिलेंगे आपको। एक तो आपको जो है डिमांड में से एक आपको फर्स्ट क्वेश्चन में अटैच हो जाएगा 9 नंबर का, और आपको डिमांड में से इलास्टिसिटी और डिमांड का एक सेपरेट क्वेश्चन नंबर 2 बनकर के आएगा। क्वेश्चन नंबर 3 हमेशा किस पे, इसकी यहाँ पर क्या रहेगा आपका, इंडिफरेंस कर्व। क्वेश्चन नंबर 3 में आपका क्या रहेगा, इंडिफरेंस कर्व। क्वेश्चन नंबर 3 में यूटिलिटी भी एक जो है साथ में लेके चल सकता है, इंडिफरेंस कर्व प्लस यूटिलिटी। तो आपके पास में 3 में आप देख सकते हैं कि क्या क्या आपके पास में। फोर्थ में एक्सप्लेन द रिलेशन, आप देखिएगा diagrammatic explain the consumer equilibrium with the help of indifference curve. Same question मैंने करवाया हुआ है आपको। आप हैरान हो जाएंगे इस बात को कि पिछली बार भी मैंने जो है कुछ 40-50 क्वेश्चन लिखवाए थे जो आपके सामने भी है। बच्चे के पास में पूरा पेपर जब ये आया था तो बच्चा बिल्कुल खुश हो गया था कि सारा पेपर उसके उन्हीं क्वेश्चन में से है। अब explain the relationship between the short run and long run average total cost curve. अब short run and long run cost curve मैंने आपको एक आप, आ, एक आप टेबल कैसे क्रिएट कर सकते हैं, क्वांटिटी एंड एमसी गिरा बढ़ा कर करके, फिर आप वहां से टीवीसी लेकर करके एक टीएफसी कुछ भी अज्यूम आप कर सकते हैं, वहां से आप average total cost and average cost एक टेबल क्रिएट कर दीजिए। सबसे पहले तो टेबल क्रिएट करने के बाद आप डायग्राम बना दीजिए। अब बताइएगा भैया एवरेज कॉस्ट कब यू शेप का होता है, क्यों होता है, क्योंकि एमसी आपका डाउन होता है, क्यों डाउन होता है, क्योंकि फर्स्ट, क्योंकि आपके लो ऑफ, uh, वेरिएबल फैक्टर में आपका जो है इंक्रीजिंग रिटर्न मिलता है इनिशियल, तो वहां तक कड़ी जोड़ करके जाइए लिखने में आप। अब यहां पर आप खैर आंसर के आंसर में तो आपको डाला हुआ ही है। और what is, uh, what is the production function, explain the relationship between the total product and the average product. बहुत बेसिक सवाल आपसे पूछ लिया यहाँ पर दोनों में। तो चौथा सवाल आपका जो है कुछ इस तरीके से कॉस्ट पे प्रोडक्शन फंक्शन घूम रहा है। पांचवा आपके पास में what are the characteristics of perfect competitive market, पूर्ण प्रतियोगिता बाजार की जो है विशेषता क्या है, जो मैंने बता दिया था आपको। Large number by explain the concept of the profit maximising for the competitive firm, also explain the firm short run decision to shut down. Shut down point भी आपको समझाया मैंने, क्लियर है जी। और यहाँ पर सुपर प्रॉफिट का डायग्राम भी आपको बनाना है। तो ये पांच क्वेश्चन आपके पास में आ जाएंगे। पहले आप मुझे बताइए जरा, कुछ डाउट आपके इनमें है तो पूछिए जरा, कोई डाउट है आपके पास में? हमें कितने पेपर तैयार करना है बच्चे, पहले ये बताओ। हमें तैयार करना है चार पेपर कम से कम, तो चार पेपर ट्राई करेंगे हम, क्लियर है। चार पेपर करने के बाद फोर हमें साइड पेपर करने हैं, चार, और हमारे पास में मैं डेज मान लेता हूं आठ। ज़्यादा हड़बड़ाना नहीं है यार, जल्दबाजी चक्कर में कुछ भी नहीं हो पाएगा। और नीचे जाके देखिए, हाँ जी, तो हमारे पास में समय कितना है, आठ, और पेपर कितने करने हैं हमें, पेपर हमें करने हैं यहाँ पर बेटा चार। तो आप देखिएगा, आप है ना दो दिन में बस एक पेपर करो, दो दिन में एक पेपर करो, दो दिन लगा कर करके आप एक पेपर आप करो। तो इससे पांच क्वेश्चन है ना, तो आज आप इसका जो है पांच क्वेश्चन है मेरे पास में पेपर में, तो पांच में से आज आप एक काम करिए, तीन क्वेश्चन प्रिपेयर कीजिए पेपर वाले, ठीक है जी, और इससे डिफरेंट आप, इससे अलग जाकर करके आप तीन क्वेश्चन प्रिपेयर कीजिए इंपॉर्टेंट वाले। छह क्वेश्चन प्रिपेयर करना है आपको। मेरा क्या कहने का मतलब है, जैसे कि आपने चैप्टर नंबर वन लिया, तो चैप्टर नंबर वन में से क्वेश्चन तो आ गया प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व का, बाकी दो सवाल इसमें नहीं पूछा अभी इस पेपर में, तो बाकी दो सवाल आप तैयार कर लो, इसका शुरू से तैयार करना है, बीच बीच से नहीं, ताकि अगले पेपर में मेरे पास में अगर ये प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व का ये सवाल ना आए तो अगला जो आएगा वो मेरे पास में ऑलरेडी तैयार है, तो नेक्स्ट डे मेरा काम कम हो जाएगा, नेक्स्ट डे मैं डिमांड पे काम कर सकता हूं, समझ रहे हैं ना आप। तो आप क्या करें कि आपने तीन क्वेश्चन ये तैयार किया, इसमें से एक क्वेश्चन आपका आया इंट्रोडक्शन में से, बाकी दो क्वेश्चन वो ले लीजिए और डिमांड में से बाकी आप एक सवाल ले लीजिए। तो तीन ही सवाल रखिए अपने आप को, क्योंकि अगर आप तीन सवाल अगर आप डेली लेकर के चलते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का, तो आपके पास में यहाँ पर है दस दिन के आसपास का समय। दस दिन में आप तीस, तीस नहीं तो आप चौबीस भी अगर आप कर लेंगे तो आपके चौबीस और बाकी के आपके पास में सोलह क्वेश्चन आपके पेपर में से ही रिपीट मार देगा, समझे? तो पूरे तरीके से आपके पकड़ में चीजें रहेंगी। मेरी बात समझ रहे हैं? तो इस तरीके से आप लेकर के चलें, छह क्वेश्चन करें। अब छह क्वेश्चन किस तरीके से करें, पहला काम क्या है, सबसे पहला आप जो है अपने पेपर को लेकर के बैठो।
पेपर को लेकर के बैठो शाम को चार बजे तक, ठीक है। और आप अपने हाथ से अपना आंसर लिखो, लेके बैठ के आप पढ़ो मत, याद मत करो, उसका कोई फायदा नहीं होगा आपका। आप आंसर डिजाइन करो पहले कि आपका डायग्राम ये, उस आंसर को डिजाइन करने के बाद उसको आप शेयर करो, मुझे दो। अब आप किस प्लेटफॉर्म, आपके पास असाइनमेंट सबमिट करने का ऑप्शन है ऐप पे, तो आप उस ऐप पर उस असाइनमेंट को आप सबमिट करो, ठीक है। सबमिट करने के बाद हैंडराइटिंग वगैरह बहुत अच्छे, मतलब आप ये मान के चलिए पेपर दे रहे हो, मैं उसको चेक करूंगा, एक नज़र मारूंगा, देखूंगा आज। और जिसने तीन सवालों को बहुत अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट करा हुआ है, बहुत अच्छे तरीके से, पेंसिल से, अच्छे ढंग से, वो आंसर जो है मैं आपके जो है उसमें डाल दूंगा, ताकि लिखने में कम पड़े आपको, एक बार आप रीडिंग कर लें कि ऐसे आंसर आपको करोगे तो आपके पास में रहेगा। आज कोई एक बच्चा इस पर बाजी मारेगा, कल कोई बच्चा बाजी मारेगा, तो कंटेंट सब आपके पास में आता रहेगा। वैसे ऑलरेडी कंटेंट और आंसर मैं दे चुका हूँ आपको, उसको भी रीड कर लीजिए आप, और आप अपनी समझ भी डालिए इसके अंदर, ठीक है। तो आप ये तीन तीन क्वेश्चंस का आप सेट लेकर के चलें। और चलिए WhatsApp ग्रुप के लिए बात कर रहे हैं आप, देखते हैं फिर WhatsApp ग्रुप का। WhatsApp ग्रुप बनाने से फिर WhatsApp ग्रुप नहीं तो टेलीग्राम में बना देता हूँ, सबसे बढ़िया रहेगा। WhatsApp ग्रुप में क्या होता है, टेलीग्राम में आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपके सेव ही रहते हैं। तो इको विद आनंद सर के नाम से एक टेलीग्राम बुक बना करके वो लिंक शेयर करवा देता हूँ मैं, ठीक है। तो स्ट्रेटजी सिंपल रखना है आपको, तीन क्वेश्चन पेपर, तीन आप ही लेके बैठेगा क्वेश्चन नंबर वन, आप थोड़ा सा अपना आंसर पहले लिख लोगे क्या लिखना चाहिए, पहले अपने नोट्स बनाओ कि पहले मुझे इसका मीनिंग, तो मीनिंग देखो, मीनिंग लिख लिया, डायग्राम बनाओ, देख देख के करो, मैं नहीं करा बिना देखे करो, टेबल बनाओ, फिर उसका कितना आंसर लिखना है, वो सब चीज़ें डिजाइन करो। एक तीन क्वेश्चन लिखने में, तीन क्वेश्चन को तैयार करने में आपके ना दो घंटे ढाई घंटे लग जाएंगे। आप ढाई घंटे लगने के बाद तैयार करने के बाद जब आप उसको पढ़ोगे ना तो वो सिर्फ आपका एक से डेढ़ घंटे का काम है। लेकिन पहले वीडियो देख लेना, पहले वीडियो देख लेना, तभी आप नोट्स अच्छे बना पाओगे। नोट्स बनाने के बाद बस एक घंटे का काम है आपका, आपको पता लग जाएगा चीजें कैसी करनी है। तीन क्वेश्चन तैयार, समझे? आप कहीं बुक लेकर के बैठे हो, पीडीएफ स्क्रॉल कर रहे हो, हाथ लगा पीडीएफ, फिर उसको कर रहे हो, पूरा दिन ये चल रहा है। पीडीएफ पे गए और पीडीएफ पे जाते जाते फिर आप शॉर्ट्स वीडियो पे चले गए यूट्यूब पर, फिर आप इंस्टा पे चले गए, फेसबुक पे चले गए, फिर आपको ढूंढ करके लाना पड़ रहा है, भाई कहाँ चले गए हो, एक घंटा हो गया तुम्हारे वीडियो देखते देखते, यहाँ पर आ जाओ पढ़ लो। तो इस समय बस फोन का इस्तेमाल वीडियो देखने में करो और साइड में, और आप अपना मैटर लिखना शुरू करो, रजिस्टर पे रहो। क्लियर है जी? हाँ जी, सिलेबस कंप्लीट हो गया है।
जिन्होंने नोट्स बना लिया वो मुझे शेयर कर दीजिए एक बार। आंसर टेलीग्राम का चैनल दे दूंगा, टेलीग्राम पर आप अपना जो है आंसर वो शेयर कर दीजिएगा पीडीएफ बना के। फोन में आपके पास में होगा टाइम स्कैनर, नहीं है तो आप इंस्टॉल कर लीजिए प्ले स्टोर पर, उससे आप स्कैन कर लीजिएगा, पीडीएफ बना लीजिएगा, पीडीएफ बना करके उसको सीधा आप टेलीग्राम पर दे दीजिएगा मुझे, ठीक है जी। तीन क्वेश्चन, और उम्मीद करता हूँ तीन क्वेश्चन जैसे जैसे बता रहा हूँ वैसे चलना है। तीन क्वेश्चन आप मुझे किस टाइम पर, तीन क्वेश्चन आप मुझे देंगे आ, बना करके। अभी टाइम क्या हो गया हमारे पास में, दस बज गए। तीन क्वेश्चन बनाने में एक क्वेश्चन एक घंटा, तीन क्वेश्चन तीन घंटा, मतलब कि आपके पास में दो, मतलब शाम को चार बजे तक आप तीन क्वेश्चन बना के दे दो मुझे। फिर आप एक घंटे का गैप ले लेना अपना, बना करके पढ़ के दे देना, क्लियर है जी। फिर आप गैप ले लेना, फिर रात को मैं जो है शायद जूम पर या किसी पर मैं एक लिंक शेयर करूंगा और आपको रात को आपको टेस्ट देना है, ठीक है। तीन क्वेश्चन होगा और प्लस में जो दो क्वेश्चन आपके कौन से तैयार करने हैं आपको, बाकी जो दो क्वेश्चन आपको लिखवाया मैंने आपको वो चैप्टर नंबर वन में से, ठीक है ना। तीन चार बजे तैयार कर लो, चार बजे के बाद जो है आप अगले एक दो दो घंटे में वो दो क्वेश्चन बाकी तैयार करो। रात को दस बजे फिर मैं आपका ले लूंगा टेस्ट। तो आज का दिन बड़ा सफल रहेगा, हर हर एक दिन सफल बनाओगे तब जाकर के नौ दिन सफल होगा, वो दिन आपका सक्सेसफुल रहेगा। ऐसा सब्जेक्ट आपका बन जाएगा ये कि बाकी पेपर में अगर आपके पचास पैंतालीस परसेंट आया और यहाँ पर आपने अस्सी परसेंट खींच दिया, मैं यहाँ पर सिर्फ पास होने की बात नहीं कर रहा, अस्सी परसेंट लाने की बात कर रहा हूँ, तो आप आपके पास में साठ परसेंट, आपके पास बीस परसेंट एक्स्ट्रा हो जाएंगे। दो पेपर जिसमें आपके पचास पचास परसेंट आ रहे हैं तो उसको साठ साठ परसेंट कर देगा ये, मेरी बात समझिएगा। तो तीन पेपर में आपके साठ साठ परसेंट आपका स्कोर बन जाएगा और एक दो पेपर में तो आप वैसे भी साठ परसेंट से ऊपर ले आएंगे, तो आपका आपका जो है एवरेज स्कोर आपका इंप्रूव हो जाएगा। सिक्सटी परसेंट मतलब फर्स्ट डिवीजन, कुछ ऊपर नीचे हुआ पचास परसेंट से तो आप रहेंगे ही, जिससे कि आप एमबीए वगैरह कुछ भी आगे आप कर सकते हैं। तो ये एक स्कोरिंग सब्जेक्ट है, यहाँ पर स्कोर करना है नौ दिन में मेहनत कर करके, आपको ये बात ध्यान रखिएगा, क्लियर है। तो ये पेपर आपका था। अब मैं मैंने आपको बताया कि आपको किस तरीके से आपको काम यहाँ पर करना है। तीन क्वेश्चन कहाँ से करना है सर, तीन क्वेश्चन कहाँ से करने हैं? तीन क्वेश्चन आपको मैंने एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के मैंने आपको बनाया है ना पीडीएफ, अगर देखें तो तीन क्वेश्चन में मैंने एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की पीडीएफ बनाई है ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के नाम से था, important questions in Hindi, important questions English में। कल मैं हिंदी के सॉरी हिंदी का टेन ईयर भी डिस्कस करना था, वो कॉन्टेक्ट आया नहीं मेरे पास में।
देखिए फॉर आंसर कॉन्टैक्ट, आपके पास कॉन्टैक्ट नंबर है, इनके आंसर्स के लिए आप कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा। जैसे कि आपके पास में प्रॉब्लम स्केर्सिटी के मैंने तीन क्वेश्चन डाले थे आपके, आपको पता है। तो इसमें से write short on production possibility curve, how does it help understanding the central problem of an economy, ये क्वेश्चन तो आपका उसमें आ गया है, ठीक है जी, उसमें ही कवर हो गया ये तो प्रीवियस ईयर पेपर में ये question. Explain the concept of opportunity cost, तो एक क्वेश्चन आप यहाँ ले लीजिए जो एक्स्ट्रा तीन क्वेश्चन है, और आपको use explain the concept of the scarcity, एक क्वेश्चन ये लीजिए, दो क्वेश्चन आपको यहाँ पे मिल गया, ये तो सेम क्वेश्चन है आपका। और डिमांड में से आ, आपके पास में state the explain the law of demand, why does the demand curve, आपके पास में एक ही हो गया, और आपके पास में ये और एक आपके पास में ये, एक तो वहां से तैयार कर लिया आपने, और आपके पास में एक क्वेश्चन लॉ ऑफ डिमांड तो आपको उसमें ही तैयार हो जाएगा, एक इसमें से आप ये तैयार करें, ठीक है ना, और आप एक क्वेश्चन ये तैयार कर लीजिए, ठीक है, दो क्वेश्चन आप तैयार कर लीजिए, मेरी बात समझे? तो तीन क्वेश्चन आपके तैयार हो गए आज की क्लास में, और इसको भी क्यों छोड़ेंगे, फिर आप इसको भी खत्म कीजिए, अगले में है इसमें क्वेश्चन नहीं है, तो आप आज चैप्टर नंबर दो तक का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि कुछ चीज़ें तो कैंसिल हो गई ना आपकी, लॉ ऑफ डिमांड वहां भी पढ़ लिया आपने, पढ़ लिया तो कम बर्डन आ गया ना, तो चैप्टर नंबर दो तक का इंपॉर्टेंट कर लो, ठीक है, और आप जो है तीन क्वेश्चन वो तैयार कर लो, बहुत कुछ तैयार आपका हो जाएगा। समझे मेरी बात, समझ रहे हो आप कैसे प्रिपेयर करना है? और आपको एक बात समझ में आ गया कि आपके पास में कुछ ना कुछ आप कुछ इस तरीके से चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, ये चीज़ समझ में आपको आ गई, बताइए। तो यहां तक आप तैयार करें, पेपर भी पता लग गया आपको, सब कुछ पता लग गया। आप बताइए कुछ डाउट है तो। यार आप घबरा रहे इकोनॉमिक्स से, मैं कह रहा हूँ अस्सी परसेंट प्लस लाने हैं आपको। हाँ जी, चौथा हो गया ना हमारे पास तो क्वेश्चन।
Right, short note any two, ये सवाल आपका लास्ट में एक सवाल देखने को मिलेगा। जो शॉर्ट नोट आप पिछले चार पेपरों के शॉर्ट नोट पढ़ोगे उसमें से ही आएगा आपका, ठीक है। तो आपको यहाँ पे एनी टू नहीं पढ़ना, आपको तीनों पढ़ना है। आइसोकोस्ट लाइन पढ़ा रखा है आपको मैंने, बताइए जरा, आइसोकोस्ट लाइन पढ़ा रखा है आपको मैंने। Economics and diseconomics of scale, ये एक आपका रह गया है जो कि हम कल की क्लास में इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है जी, क्लियर है। कल मैं इस टॉपिक को लेकर के आऊँगा, और क्योंकि कल आगे आज तीन ही क्वेश्चन तैयार कर रहे हो ना आप, आगे के दो तो हम कल तैयार करेंगे ना, कल मैं पढ़ाऊंगा आपको। भैया कंज्यूमर सरप्लस आपको बहुत प्यार से पढ़ाया है, बहुत दिल लगा के पढ़ाया है, तो वैसे भी अगर आपके पेपर में आ जाता सवाल तो आप दो देने थे, दो आप आंसर कर ही सकते थे, बट फिर भी मैं आपको ये बताऊंगा, ठीक है जी, क्लियर है। तो लास्ट का क्वेश्चन आपके पास में कुछ इस तरीके का आपको लास्ट का क्वेश्चन देखने को मिलेगा। क्वेश्चन नंबर कौन सा, सिक्स। तो टोटल आपके पास में कितने क्वेश्चन हो गए, आपके पास में टोटल छह क्वेश्चन हो गए, क्लियर है ना। तो आपके पास में छह क्वेश्चन हो गए, क्लियर है। अब आप सोच रहे होंगे कि भैया एक सौ आठ नंबर का पेपर हो गया तो अठारह नंबर, क्योंकि हर, हर, हर एक क्वेश्चन अठारह नंबर का होगा, अठारह पॉइंट पच्चीस, अठारह पॉइंट पचहत्तर ऐसे ही चलेगा हर एक क्वेश्चन। अब बोलोगे एक सौ आठ नंबर का हो गया। बच्चे एक गुड न्यूज़ में आपको बताता हूँ, गुड न्यूज़ में क्या है कि सिक्स क्वेश्चन में से आपको अटेम्प्ट कितने करने हैं, एनी फोर, समझे कितने अटेम्प्ट करने हैं आपको छह क्वेश्चन में से, वहां पे चार ही अटेम्प्ट करने पड़ेंगे आपको। तो चार वो ही सिलेक्ट करोगे जो आपको अच्छे से आता है, जाहिर सी बात है। लेकिन पेपर में हम रिस्क नहीं लेंगे, यहाँ पर आप पूरा पूरा पेपर सॉल्व करके चलिएगा, चार आपके क्वेश्चन अटेम्प्ट हो जाएंगे। मेरी बात समझे, क्लियर है। इकोनॉमिक्स ऑफ स्केल, ये प्रोडक्शन फंक्शन के रिटर्न्स टू स्केल का टॉपिक है आपका ये, क्लियर है ना। तो छह क्वेश्चन में से आपको चार ही अटेम्प्ट करने हैं, लेकिन आप छह के छह तैयार करके चलिए, मैं आपको गारंटीड बता रहा हूँ कि आपका पेपर इससे पूरा पेपर अच्छा होगा। लेकिन आपको नॉलेज तो सारी मिलेगी, मैं मुझे मुझे अच्छे से मालूम है, जो भी बच्चे मेरे साथ में, में पढ़े हैं, जो भी बच्चे ने क्लासेस ली है, एक भी सवाल ऐसा नहीं होगा जो पेपर में उसके मैंने नहीं करवा रखा होगा, या फिर अभी इन नौ दिनों में चर्चा में मैं नहीं करूंगा। अभी जो मैं आठ दिनों में बताऊंगा सारे सवाल आपको उसमें से ही होंगे, ये मैं जानता हूं। पर आप क्या स्कोर वो कर पाओगे इतना कुछ पता होने के बाद भी? इसके लिए आपका टेस्ट शाम को मैं जो जूम ऐप पर मैं लेकर के आ रहा हूँ, मेरे सामने बैठ करके रात को डिसिप्लिन में होकर के आप टेस्ट देंगे, क्लियर है। इससे क्या होगा, आपके लिखने की आदत आपकी होगी। आप बहुत सारी गलतियां करोगे पेपर में, लिखने में गलती करोगे, डायग्राम में गलती करोगे, हड़बड़ाहट करोगे, प्रेजेंटेशन में गड़बड़ी करोगे, ये सब आपके नॉलेज होने के बाद भी आपके मार्क्स को नहीं आने देंगी। इसलिए आठ नौ दिन आप गलतियां कर लो लिख लिख करके, आपकी स्पीड अच्छी हो जाएगी। मेरी बात समझे या नहीं समझे भैया, क्या बता रहा हूं, क्लियर है?
तो इस तरीके से आप करेंगे। सर क्वेश्चंस के आंसर आएंगे पीछे लिख सकते हैं क्या? सर क्वेश्चंस के आंसर आगे पीछे लिख सकते हैं क्या? नहीं, क्यों, आप लिख तो सकते हो, कोई कोई गड़बड़ तो है नहीं। क्वेश्चन नंबर दूसरा पहला कर लो, फिर पहला बाद में कर लो, कर सकते हो, बट आपका वैसे ही करना, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आप कर लेना, सेकंड करना, ऑर्डर को आप अच्छा रखोगे तो आपको ठीक रहेगा, बट आगे पीछे करोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। जो पेपर मैं डिस्कस कर रहा हूँ ना इस ईयर के, जो जो पेपर मैं डिस्कस करूंगा, मैं इंपॉर्टेंट पेपर और लेटेस्ट पेपर डिस्कस करूंगा, समझे? तो ये आप कर लेना। तो अब मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट क्लासेस में। इसमें से एक टॉपिक समझाना है आपको, और आज आप इको विद आनंद सर, ये आपको टेलीग्राम का चैनल मिलेगा, यहाँ पर आप इस चीज़ को क्या करें, आप अपने आप को सबमिट कराएं अपने असाइनमेंट चार बजे, ठीक है? सभी बच्चे जितने बच्चे सुन रहे हैं, क्लियर है? टेलीग्राम पर इको विद आनंद में, और जो यूट्यूब पर हैं बच्चे वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का जो है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी आज डाल दिया जाएगा इस वीडियो के, तो आप वहां पर इकोनॉमिक्स के लिए आप मेरे साथ में आप ग्रुप में आ सकते हैं, ठीक है? मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। अब बच्चे यहाँ से अब जा सकते हैं, बाकी रही नेहा गुप्ता जिनका पेपर कल है, अब मैं इनके डाउट्स ले रहा हूँ।